Hello welcome everyone सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार। आज मैं डॉक्टर रश्मि सिंह एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों के सामने। ये टॉपिक ये टॉपिक एक्सप्लेनेटरी नहीं है फैक्चुअल है। हम्म और हम लोगों को पता होना चाहिए ऐसा टॉपिक है, हम एजुकेशन की फ़ील्ड से डायरेक्टली जुड़े हों तो भी ज़रूरी है। इनडायरेक्टली भी अगर हमारे स्टूडेंट्स हमारे एज अ गार्जियन हमारे बच्चे भी हैं क्लासेस में पढ़ते हैं तो भी हमको इस टॉपिक से रूबरू होना पड़ता है, हमको पता होना चाहिए। NCERT हम सबने इसका नाम सुना है, शायद ही कोई ऐसा होगा जिसने NCERT का नाम नहीं सुना हो। लेकिन <coughs> हम लोग, हम में से अधिकांश लोग इसके पूरे जो इसका कॉन्स्टिट्यूशन है, जो इसका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट है, जो इसके फ़ंक्शंस हैं क्या क्या ये करता है किन किन चीज़ों को डील करता है, इससे नावाकिफ रहते हैं। इवन वो जो कि फ़ील्ड ऑफ़ एजुकेशन से रिलेटेड हैं। और ये आपके थ्योरी पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट है। कभी कभी आपके सिलेबस में एपेक्स बॉडीज करके या एजेंसीज ऑफ़ एजुकेशन या agencies of teacher education agencies of school education करके हेडिंग्स होती हैं टॉपिक्स होते हैं जिनके अंतर्गत हमको NCERT पढ़ना पढ़ाना होता है। या NCERT पर ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि वह कब स्टैब्लिश हुआ ऑटोनोमस बॉडी है, कौन इसका चेयरपर्सन है कौन कौन से इसके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट हैं, किसको किसको डील करता है, किससे इसका मतलब है, इस तरीके के प्रश्न, है ना? तो आपको <coughs> उन सभी में इस वीडियो से हेल्प मिलेगी, इस बातचीत से। तो शुरू करते हैं ये टॉपिक सबसे पहले कि ये जैसा कि आपको स्लाइड पे दिखाई दे रहा है NCERT का फुल फॉर्म क्या है? ये एब्रीविएशन है, फुल फॉर्म है इसका National Council of Educational Research and Training इतना मैक्सिमम लोग जानते हैं। फिर इसके आगे हम लोग क्या क्या जानेंगे इसमें कि NCERT का इंट्रोडक्शन कब आई स्टैब्लिशमेंट कब स्टैब्लिश हुई, क्या इसके उद्देश्य हैं, किन उद्देश्यों की परिपूर्ति करने के लिए इसको बनाया गया है, और <coughs> ये एक नया इसमें इंक्लूजन है। आईसीटी इनिशिएटिव्स क्योंकि जब NCERT आई थी तब हम इतना डिजिटलाइजेशन नहीं था, हम डिजिटल युग में नहीं थे, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स की इतनी बात नहीं हो रही थी तब, इसलिए आईसीटी इनिशिएटिव्स इसने बाद में लिया जब डिजिटल इंडिया प्रोग्राम या उसके कुछ पहले। हम्म then departments and units of NIE जो कि इसका एक मेन कॉन्स्टिट्यूएंट है and then role of NCERT इसके तहत हम जानेंगे कि NCERT क्या है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन तो जो चीज़ हम लोग को एकदम अच्छे से पता होनी चाहिए वो ये है कि the National Council of Educational Research and Training is an autonomous organisation set up in 1961 ये प्रश्न बहुत मूलभूत प्रश्न है, फिर भी कई बार हम लोग इसका आंसर देने में चूक जाते हैं कि NCERT की स्थापना कब हुई। ये 1961 में बनाया गया है। By the government of India Bharat सरकार के द्वारा to assist and advise the central and state governments on policies and programmes for qualitative improvement in school education तो कभी कभी ये भी प्रश्न बनता है कि NCERT किससे रिलेटेड है? Higher education teacher education school education secondary कोई और एजुकेशन ले लीजिए आप। एडल्ट एजुकेशन तो हमको स्कूल एजुकेशन पर टिक करना है, क्योंकि अक्सर कभी कभी हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि NCERT कैसे, लेकिन हम यहाँ से इसका सही उत्तर जान सकते हैं कि जब NCERT की बुक्स हम स्कूल लेवल में पढ़ते हैं तो आप इससे इसको कोरिलेट कर सकते हैं कि NCERT मेनली मुख्य रूप से स्कूल एजुकेशन के क्वालिटेटिव इंप्रूवमेंट के लिए ही इसकी गठन इसका हुआ था। फिर <coughs> सॉरी फिर इसकी कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हाँ कौन कौन से इसके घटक इसकी इकाइयाँ हैं? तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ़ एजुकेशन जो कि एनआईई के नाम से जाना जाता है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है या ये न्यू दिल्ली में ही है। Then C I E T बहुत आपने इसका भी नाम सुना होगा central institute of educational technology ये भी new Delhi. Then Pandit Sundarlal Sharma central institute of vocational education PSS CIVE उन्नीस सौ चौरानवे में इसका गठन हुआ और ये भोपाल में है और ये शुरुआत में नहीं था हम्म क्योंकि 1961 में बना है तो उन्नीस सौ चौरानवे में ये बनाया, यानी कि कई सालों बाद इसकी जब ज़रूरत महसूस की गई कि वोकेशनल एजुकेशन के लिए भी कुछ होना चाहिए, ऐसा कोई कॉन्स्टिट्यूएंट हमारे पास, तब ये बनाया गया। फिर ये आर तो शुरू में ही आ गए थे मतलब 1961 में आपका NCERT आया है और ये आर आई चार, ये जो चार दिए गए हैं, पांचवा बाद में आया है, ये सब उन्नीस के हैं। यानी कि आर आई अजमेर, भोपाल, भुवनेश्वर और मैसूर, ये सारे रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ़ एजुकेशन जो है उन्नीस में बनाए गए। <coughs> अभी बताती हूँ क्यों बनाए गए। Then ये महसूस किया गया कि जो जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है वो हमारा छूट जा रहा है तो नॉर्थ ईस्ट रीजन जैसे असम, मेघालय, मणिपुर, शिलोंग के लिए एक एनईआरआईई बनाया गया, north east regional institute of education उन्नीस सौ पंचानवे में, काफ़ी सालों बाद। हम्म तो जो कि ये आरआईई बनाए गए, इसलिए बनाए गए, पहले तो हम कह रहे हैं कि स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड रिलेटेड है और आरआईई में पढ़ाई होती है टीचर एजुकेशन की। तो क्यों? क्योंकि जो इन सर्विस टीचर्स हैं जिनको हम प्रोड्यूस करने जा रहे हैं, जो कि स्कूल्स में जाके पढ़ाएँगे, तो उनको हम बेटर ट्रेनिंग देंगे तो वो स्कूल एजुकेशन को अंततः इवेंचुअली वो स्कूल एजुकेशन को बेहतर करेंगे। ये कोरिलेशन है। तो इस तरह से आप इसका रोल टीचर एजुकेशन में भी पढ़ सकते हैं कि एक्चुअली ये बढ़िया टीचर्स प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। क्यों? क्योंकि वो टीचर्स जाके स्कूल एजुकेशन को बेहतर कर सके। हम्म देन ऑब्जेक्टिव्स, ये आप खुद से भी पढ़ सकते हैं, इसमें कोई बहुत समझाने वाली बात नहीं है, सिर्फ़ मैटर मैंने पूरा इसलिए इसलिए यहाँ लिख दिया है कि अगर आपको थियोरेटिकल आंसर लिखना है तो आप यहाँ से मैटर की परिपूर्ति हो सके कि to undertake promote to undertake promote and coordinate researches in areas related to school education, prepare and publish model text books. ये हम लोग जानते हैं कि आप इवन आईएएस के जब एग्जामिनेशन की तैयारी करने बच्चा जाता है तो उससे कहा जाता है कि आप NCERT की बुक्स पढ़िए, मतलब such a good material the NCERT provides to us.
Then educational kits बनवा <coughs> बनाता है। अब तो मल्टीमीडिया डिजिटल मटेरियल भी बना रहा है NCERT प्री सर्विस और in service training of teachers में आ, मदद करता है। Develop and disseminate innovative educational techniques and practices फिर to collaborate and network with state educational department से भी कोलेबोरेट करता है। हम्म इस तरह से यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ़ एलिमेंट्री एजुकेशन के गोल को पाने के लिए ये नोडल एजेंसी है। Then cultural exchange programme में भी बाईलेटरल कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम का ये हिस्सा होता है स्कूल एजुकेशन के लिए और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं, जो स्कूल एजुकेशन के लिए काम करें, उनसे भी कोलेबोरेट करके और काम करता है। कौन? NCERT then ये <coughs> जो रिसेंटली हमारे आपके लिए सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंपॉर्टेंस की चीज़ है कि कौन कौन से आईसीटी इनिशिएटिव्स हैं जो NCERT शुरू किए हैं। पीएम ई विद्या ये क्या करेगा? Programme for multi mode access to digital education जब डिजिटल एजुकेशन की बात हो गई, जब ये बात हो गई कि हम एक मोड से नहीं चलेंगे, बल्कि मल्टी मॉडल हमारा लिटरेसी का रूप रहेगा तो पीएम ई विद्या एक तरह से आप कह सकते हैं अम्ब्रेला टर्म है, जिसके अंतर्गत दीक्षा, देखिए ये सारे एब्रीविएशन है, लेकिन सारे एब्रीविएशन इतने खूबसूरती से डिज़ाइन किए गए हैं कि सब एक सार्थक शब्द के रूप में उभर के आते हैं। दीक्षा का अपने आप में भी मतलब है, और इसका फुल फॉर्म अगर देखें तो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब D for digital I for infrastructure and knowledge का सिर्फ़ के लिया है और शेयरिंग से एस एच ए लिया है। तो digital infrastructure for knowledge sharing तो जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि क्या है ये? एक ऐसा हम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे हैं जिससे हम नॉलेज को शेयर करेंगे और वो भी क्या है? डिजिटल फॉर्म में है। तो ये किस तरह का प्लेटफॉर्म हो गया? ये platform to disseminate e books and digital contents of NCERT यानी NCERT की जितनी बुक्स हैं उनको <coughs> सॉरी ई बुक्स के रूप में ये वितरित कर रहा है डिसेमिनेट कर रहा है। Then स्वयं स्वयं अब तो बहुत बहुत पॉपुलर हो गया है। स्वयं क्या है? Study webs of active learning for young and aspiring minds है इसका फुल फॉर्म और इसके नाइन नेशनल कोऑर्डिनेटर्स हैं। अगर आप स्वयं के होम पेज पे जाएँगे तो आपको पता चलेगा कि नौ नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं जो स्वयं के लिए कोर्सेज बनाते हैं, जिसमें यूजीसी है सीईसी है N I triple T R है है ना? उसमें NCERT भी है। N I N I O S भी है। NCERT किसके लिए है? जो कि स्कूल एजुकेशन के लिए कोर्सेज बनाएगी स्वयं पर। और स्वयं क्या है? ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है आपके कोर्सेज के लिए मूक्स के लिए mainly MOOCs for massive open online courses के लिए इंडियन डिजिटल प्लेटफॉर्म है स्वयं। हम्म उस तरीके के और हैं, जैसे बाहर के कोर्सेज प्लेटफॉर्म का क्या नाम है? कोर्सेरा यूडेमी हम्म इस तरीके के। और आपका ये यूडेक्स है ना? फिर ई पाठशाला ई पाठशाला कैसा पोर्टल है? ये सी आई ई टी और NCERT ने मिलके बनाया है। और एज लेट एज इन 2015 2015 में बनाया गया है और Central Institute of Educational Technology and NCERT ने मिलके इसको पब्लिश किया लॉन्च किया है। फिर एनआरओईआर जब आजकल ओईआर पे बहुत बात होती है ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज है ना? इस पे अलग से कभी आपसे बात कर ली जाएगी। तो सॉरी ये जो NROER है, ये नेशनल रिपोजिटरी है। मतलब जितने भी खुले शैक्षिक संसाधन हैं, उसका एक राष्ट्रीय एक संग्रहण बनाया गया है। और किसने बनाया है? CIET और NCERT ने मिलके बनाया है। कब बनाया इन्होंने? 2013 में। और ये कब लॉन्च किया गया? एक नेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही थी on ICT for school education, उसी में ये NROER का कंसेप्ट और ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया। Then ICT curriculum, step towards realizing, realizing the goals of both the national policy, the national curricular framework and the recommendations of Digital India Campaign. यानी कि NCF 2005, नेशनल पॉलिसी और डिजिटल इंडिया कैंपेन के गोल्स को रियलाइज करने के लिए कि हम उसको अचीव कर पाएं, सिर्फ ऑन पेपर न रह जाएं, ICT curriculum का एक इनिशिएटिव के रूप में है NCERT के। निष्ठा, देखिए ये भी एक एब्रीविएशन है और फुल फॉर्म इसका खुल के आता है national initiative for school heads and teachers holistic advancement. हम्म, तो जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, ये भी आपको बता देगा कि ये किसके लिए है। जितने भी स्कूल के हेड्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, टीचर्स हैं, उनके होलिस्टिक एडवांसमेंट के लिए ये एक इनिशिएटिव NCERT ने बनाया है। <coughs> Then augmented reality, ये AR app करके आपको मिल जाएगा NCERT के आप पोर्टल पे जाएंगे तो। ये किसके लिए है? Aiming to energize the textbooks, augment child to child, teacher to teacher and child to adult interaction. तो इतने प्रकार के इनिशिएटिव्स जो आईसीटी वर्ल्ड में, जो डिजिटल वर्ल्ड में लिए गए हैं, किसकी तरफ से? NCERT की तरफ से। तो आप देख सकते हैं कि सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और सक्सेसफुल भी हैं। <coughs> Then जो सबसे पहला कॉन्स्टिट्यूएंट है इसका, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, उसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, बहुत सारे डिवीजन्स हैं और सेल्स हैं इसकी, जो कि मतलब पूरा आमूल चूल काम करते हैं एजुकेशन के क्षेत्र में, स्कूल एजुकेशन के क्षेत्र में। देखिए कितने सारे हैं। Department of education in arts and aesthetics, elementary education, groups with special needs, educational psychology and foundations of education, education in science and mathematics, बहुत सारे, कुछ नहीं छूटा है। Languages, social sciences, gender studies, teacher education, curriculum studies. तो इतने डिपार्टमेंट जो काम करते हैं, जो टेक्स्ट बुक बनाने में, जो <coughs> पॉलिसीज के लिए और भी इस तरीके का कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के लिए काम करते हैं। Then divisions of NIE, कितने डिवीजन से मिलकर काम होता है? पब्लिकेशन डिवीजन, क्योंकि NCERT से बहुत सारे जर्नल्स, बुक्स पब्लिश होती हैं, बुक्स तो पब्लिश होती हैं, जर्नल्स भी बहुत सारे पब्लिश होते हैं। Library and documentation, international relation, planning and monitoring, hmm, educational research, educational survey and division of educational kits. सबके लिए अलग डिवीजन है, अलग डिपार्टमेंट है और ये सब आपस में कोलैबोरेट करके NCERT के काम को चलाते हैं। और एक हिंदी सेल के नाम से सेल भी है NIE में।
Then CIET, what is CIET? Central Institute of Educational Technology. It is a constituent unit of NCERT, came into existence in the year 1984. तो हमको ये समझना होगा कि 1961 में NCERT बन रही है, उसके 23 साल बाद CIET का गठन हो रहा है। और कैसे हो रहा है? With the merger of Centre for Educational Technology, Centre for Institutional Technology CET था एक, and Department of Teaching Aids एक DTA था, तो दोनों को मिला के Central Institute of Educational Technology कर दिया गया। ये क्या है? एक प्रीमियर नेशनल इंस्टीट्यूट है एजुकेशनल टेक्नोलॉजी है, और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है <coughs> कि promote utilization of educational technologies, कि जितनी भी शैक्षिक तकनीकी की के संसाधन हैं उनका भरपूर यूटिलाइजेशन किया जा सके बेहतरी के लिए एजुकेशन के। हम्म Then the institute undertakes activities to widen educational opportunities, promote equity and improve quality of educational processes at school level. Then last but not the least, what is the role of NCERT? अभी तक तो स्पष्ट हो गया होगा, फिर भी क्या-क्या करता है ये, जितने भी N I, N I तो एक है, and regional colleges of education जितने हैं उनको एडमिनिस्टर करता है, उनका मॉनिटर करता है। और क्या करता है, promote, coordinate research in all branches of education for improving school education. मतलब मेनली तो उसको स्कूल एजुकेशन पे काम करना है, लेकिन उससे रिलेटेड जितनी भी एजुकेशन की शाखाएँ हैं सबके संग कोऑर्डिनेट करता है और प्रमोट करता है अनुसंधान, ताकि हम लोग स्कूल एजुकेशन को बेहतर कर सकें। प्री सर्विस और in service education programme teachers के लिए बनाता है। तो इस तरीके से आप NCERT को <coughs> टीचर एजुकेशन से भी रिलेट कर सकते हैं। और क्या करता है, स्टडी मटेरियल बनाता है, टीचर्स हैंडबुक बनाता है, टैलेंटेड स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप भी है, कहाँ कहाँ, साइंस, टेक्नोलॉजी और सोशल साइंसेज के क्षेत्र में। और क्या करता है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो जो फंक्शन असाइन करती है वो करता है, और promote, organise and foster research in all fields of education, और to disseminate knowledge of improved educational techniques and practices, and last but not the least to conduct special studies, surveys and investigations. तो इतना काम है NCERT के पास करने के लिए। तो as an apex body of education, as a central body for governing school education, as a central body for, uh, utilizing, assisting in teacher education, we, the disciple of education, we, the teacher of education discipline, must know about NCERT in totality. Okay, so thank you all, and I hope that this lecture, this video will help you to understand the functionality of NCERT. Done from my side.